अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अच्छा, लास्ट टाइम हम डिस्कस कर रहे थे कि सी के अंदर इसकी कोडिंग 8051 की, तो यहाँ तक हम पहुँचे थे। आ, हमारा जो अगला कोड है वो है कि 8051 सी प्रोग्राम है और उसके साथ हमने करना क्या है कि सिर्फ़ और सिर्फ पी टू डॉट फोर इसको टॉगल करना है। इसको टॉगल करने का मतलब क्या है, इसको कॉम्प्लीमेंट करना है। ज़ीरो है तो वन हो जाए, वन है ज़ीरो हो जाए और कॉन्टिन्यूसली होता जाए। यहाँ पे एक एलईडी लगी हुई है, ये वन ज़ीरो ये ब्लिंक ऑन ऑफ होती जाएगी ये एलईडी आपके पास, और एक कॉन्टिन्यूसली काम करना। उन्होंने ये लिखा है कि बाकी जो पी टू की बिट्स हैं वो डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए, सिर्फ यही एक अपडेट हो बार बार। तो अब इसका मतलब ये हुआ कि हमें बिट एक्सेस करनी है, सिर्फ एक बिट से खेलना है, पूरी पोर्ट से नहीं खेलना। तो उसका तरीकाकार क्या होगा वो देखते हैं। सबसे पहले हमने हेडर फाइल इंक्लूड कर ली 8051 की, और उसके बाद हमने क्या किया, एस बिट के ज़रिए ये जो पी टू डॉट फोर है इसको नाम दे दिया माई बिट, ठीक है, S bit my bit equal to P two cap four. अब जहाँ पे भी हम माई बिट में एड्रेस करूँगा, नाम यूज़ करूँगा कोड के अंदर, उसका मतलब पी टू डॉट फोर है। मैं directly P two cap four भी यूज़ कर सकता हूँ, लेकिन नाम भी दे सकते हैं। तो आगे चलते हैं, अब देखते हैं मज़ीद क्या। आप यहाँ भी ये बताया हुआ है कि हम कैसे ये बिट को कैसे एड्रेस करते हैं। पहले मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि जब भी बिट को एक्सेस करना है तो वहाँ पे डॉट था असेंबली में, अब कैप यूज़ होगा इसके अंदर, और एस बिट डाटा जो है ना इसको नाम देने के लिए है आपको, या एक्सेस करने के लिए किसी एक बिट को। तो अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ, सिंपल एक वाइल वन, ये वाइल वन और फॉर, ये वाली फॉर जो है, जो इसके अंदर कोई आपकी पैरामीटर नहीं दिए होते, ये for simple without any condition या वाइल वन, इसका मतलब हमेशा ये ट्रू है, हमेशा ये चलती ही रहेगी, ये इन्फिनिट लूप है, ये बार बार चलेगी। वाइल वन कह दें या यूँ लिखते हैं इसको, एक ही बात है। तो माई बिट को पहले वन कर रहे हैं फिर जीरो कर रहे हैं, तो कॉन्टिन्यूसली इसको टॉगल कर रहे हैं हम। तो एक बिट को एक्सेस करने का तरीका ये होता है, यहाँ पर ये समझाया गया। इसके बाद अगला कोड क्या है कि हम क्या कर रहे हैं कि मॉनिटर पी वन डॉट फाइव, ठीक है जी, पी वन डॉट फाइव को हम मॉनिटर कर रहे हैं। पी वन डॉट फाइव बिट के ऊपर एक स्विच लगा हुआ कह लें, यहाँ पे एक स्विच लगा हुआ है। तो ये स्विच जो है या ज़ीरो वोल्ट्स पे है या ये प्लस फाइव वोल्ट के ऊपर है, या फाइव वोल्ट पे या ज़ीरो वोल्ट पे ग्राउंडेड है। तो अगर ये हाई है, वो कह रहा है कि स्विच अगर फाइव वोल्ट के ऊपर है तो आप क्या करें, पी ज़ीरो पोर्ट के ऊपर फिफ्टी फाइव सेंड कर रहे हैं, अदरवाइज ए ए एच सेंड करें पी टू पोर्ट के ऊपर, वरना पी टू पोर्ट के ऊपर क्या सेंड करें, ए ए एच, ठीक है। ये काम करना है हमें, देखते हैं सिंपल इफ एल्स यूज़ होगा। सबसे पहले हमने क्या किया, पी वन डॉट फाइव को नाम दे दिया हमने पी वन कैप फाइव को माई बिट के नाम से, और नीचे इसको पहले हमने इनपुट बिट बना लिया वन मूव करके इसके अंदर सिंपल कैप से इसको यूँ भी लिख सकता हूँ मैं पी वन Cap five equal to one मतलब बगैर माई बिट के डायरेक्टली भी इसको एड्रेस कर सकता हूँ। तो ये इनपुट पिन मेरी बन जाएगी। और पी ज़ीरो पी वन को मैंने पहले बताया था, ये अगर ना लिया हो तो आप खुद लिख लें बेशक। पी ज़ीरो इसको इसके अंदर ज़ीरो मूव कर लें और पी वन में भी ज़ीरो मूव कर लें, ठीक है। बाय डिफ़ॉल्ट ये आउटपुट पोर्ट होती है तो आउटपुट पोर्ट बन जाएंगे ये। और वाइल वन अब मैंने क्या किया, इफ़ माई बिट मतलब P one dot five one है तो पी ज़ीरो पे ये चला जाए, एल्स पी टू पे चला जाए। अब अगर ये वन नहीं है तो ये ज़ीरो होगी, ऑब्वियस सी बात है, ओपन नहीं रखेंगे हम इसको, किसी एक स्टेटस पे लाजमी होगा, ये फाइव पे या ग्राउंड पे। अगर फाइव वोल्ट है तो उसके रिस्पेक्टिव जो टास्क उसने कहा है वो हमने मूव कर दिया, एल्स दूसरे वाला टास्क मूव कर दें उसके बाद, दूसरे वाला जो काम करना है वो पी टू पे मूव करना है। इससे अगला कोड है हमारे पास कि write 8051 C program to toggle only bit two dot P two dot four continuously without disturbing rest of, ये बल्कि हम पहले कर चुके हैं, ये बार दोबारा रिपीट हो रहा है यहाँ पे, सॉरी स्लाइड कॉपी होगी दोबारा मेरे ख्याल से। अच्छा यहाँ देखते हैं अब अगला, write an 8051 C program to send values of minus send values between कह लें आप, ठीक है, माइनस फोर से लेकर फोर तक जो वैल्यूज़ हैं इसके दरमियान में, ये भी शामिल है इसके अंदर। ये इसके अंदर आप क्या करेंगे, minus four minus three minus two one zero one two three four ये भेजेंगे पोर्ट वन पी वन के ऊपर। अब देखिए माइनस नंबर्स आ गए इसके अंदर, तो इसका मतलब क्या है, इसके अंदर अब साइन करेक्टर यूज़ होगा, ठीक है। अनसाइन तो ज़ीरो से स्टार्ट लेता है, अब माइनस भी आना है तो साइन पे आना पड़ेगा हमें। तो साइन की डिटेल पहले हम डिस्कस कर चुके हैं पीछे कि इसकी रेंज क्या होती है, इसकी जो एम एस बी होती है वो साइन को बता रही होती है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं आपकी याद दहानी के लिए। तो सबसे पहले हम ये, बल्कि यहाँ पे हम ये भी कर सकते हैं कि पी वन अगर नहीं दिया हुआ, इसको बार बार रिपीट करता हूँ ताकि आप लोग इससे घबराएं ना कि क्यों नहीं लिखा हुआ यहाँ पे, तो हम ये खुद लिख लें यहाँ पे पी वन को आउटपुट पोर्ट बना लें आप। और करेक्टर अब यहाँ पे साइंड अनसाइंड नहीं लिखा, कुछ भी नहीं लिखा, तो बाय डिफ़ॉल्ट अगर कुछ ना लिखा तो साइंड होता है वो, ठीक है। करेक्टर माई नम एक अरे बना ली, उसमें अपने नंबर सारे डाल दिए अपने, plus one minus one plus two minus two plus three minus three plus four minus four, zero भी डालना चाहिए इसमें, अगर बिटवीन का कह रहे हैं वो तो इसमें ज़ीरो भी आना चाहिए। तो यहाँ पे ज़ीरो नहीं डाला हुआ, समझते हैं जो किया उसके हिसाब से कैसे है। तो आगे क्या किया उन्होंने, जो लूप से सिंपली जैसे पहले हमने किया था एक करेक्टर उसको एक एरे को एक्सेस करने के लिए एक लूप यूज़ की थी, तो सिंपल यहाँ पे वही है z is equal to zero से लेकर लेस देन एट कंडीशन दे दी इसको, जितने करेक्टर्स हैं इसके अंदर नंबर्स हैं, और प्लस प्लस हर बार फॉरवर्ड कर रहे हैं। तो पहले वो ये थ्रो करेगा, फिर ये, फिर ये, सीक्वेंस नहीं है इसकी, ठीक है, सीक्वेंस नहीं है, जस्ट वो नंबर थ्रो कर रहा है, plus one minus one plus two minus two plus three. हाँ इसकी मैं सीक्वेंस बना भी सकता हूँ, इतना मसला नहीं है कि नंबर्स को सीक्वेंस में लिख दूँ, दरमियान में जीरो भी डाल दूँ, तो फिर मुझे क्या करना चाहिए, यहाँ पे नाइन कर देना चाहिए, नंबर एक जीरो का डालूंगा एक्स्ट्रा आ जाएगा उसके अंदर, तो फिर यहाँ मैं नाइन करूँगा इसको।
अच्छा इसके बाद अब आते हैं इंटीजर डाटा टाइप। ये लास्ट लेक्चर में हम डिस्कस कर चुके हैं, इंटीजर सिक्सटीन बिट का होता है, तो उसकी सारी डिटेल्स यहाँ पे लिखी हुई हैं। तो अनसाइंड और साइंड दोनों का कितना नंबर की रेंज क्या होती है, साइंड में ये होती है minus three two six, minus three two seven six eight से लेकर ये और ये वाला नंबर होता है, और उसके अंदर साइंड के अंदर ज़ीरो से लेकर six five five three five, ये मैक्सिमम मिनिमम, ये आपने किया भी होगा लास्ट टाइम जो लेक्चर था उसके अंदर। तो write an eighty fifty one C program toggle bit D zero of P one. D zero मतलब उसकी जो पोजीशन ज़ीरो है, B P one dot zero, उसको आपने पचास हज़ार बार टॉगल करना है, ठीक है। आपकी ये बिट है पी वन डॉट ज़ीरो, इसको फिफ्टी थाउजेंड टाइम्स आपने वन ज़ीरो करना है। यहाँ पे एक एलईडी लगी हुई है, तो अब जो फिफ्टी थाउजेंड है नंबर, ये हम करेक्टर में मूव नहीं कर सकते, ये नंबर बड़ा, वहाँ पे मैक्सिमम नंबर आ सकता है टू फिफ्टी फाइव, तो इसलिए आप इंटीजर यूज़ करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमने इसको नाम दे दिया पी वन डॉट ज़ीरो को अपना माई बिट, ठीक है, जैसे हम पहले कर रहे हैं। और सिंपल क्या किया, अनसाइंड इंट जेड बनाया। और सिंपली ये बताने का मकसद क्या है कि ये नंबर अब चूँकि एक्सीड कर रहा है एट बिट से, तो अब यहाँ पे करेक्टर के बजाय हम इंटीजर यूज़ करेंगे। बाकी वो कोड सिंपल है, पहले भी आप सर का कोड देख चुके हैं पीछे। इसके बाद <clears throat> ये एक स्लाइड मैं छोड़ रहा हूँ, ये आप इसको ज़रा खुद समझें, इतना मसला नहीं है इसमें। हाँ, इसमें एक चीज़ नहीं आएगी, ये वाली कि बिट मेमोरी बिट, ठीक है, मेम बिट के नाम से एक चीज़ वो यूज़ कर रहा है। हमने ये कहा था कि बिट एड्रेसेबल रैम के लिए बिट कीवर्ड यूज़ होता है उसके साथ, तो मेम बिट जो बनेगा वो बिट एड्रेसेबल, ये जो इस रैम का एरिया इसमें इसको यूज़ करेगा, ठीक है, इसके लिए। तो बाकी ये कोड बहुत सिंपल सा है कि एक स्विच की वैल्यू एक एक जो है ना वैल्यू को रीड करके दूसरे पर राइट कर रहा है वो सिंपल। तो इसको देख लें आप खुद, समझने की कोशिश करें कैसे हो रहा है, कि वैल्यू कैसे थ्रो कर रहा है एक जगह से दूसरी जगह पे। अच्छा, आगे आते हैं ऑपरेटर्स के ऊपर। अगर आपको याद हो, ये पहले हमने असेंबली में डिस्कस किया हुआ है, हमारे पास कौन कौन से ऑपरेटर्स होते हैं। लॉजिकल ऑपरेटर्स वहाँ पे भी थे, वहाँ पे कमांड्स थी A N L, O R L, complement के लिए, C P L, not gate के लिए। तो यहाँ पे अब ये सिंबल्स हैं, डबल एंड लॉजिकल के लिए, डबल और या नॉट ये वाला सिंबल, ठीक है। ये कंडीशन में यूज़ होते हैं अक्सर। और बिट वाइज ऑपरेटर्स हों, अगर बिट बाय बिट आपने किसी ऑपरेशन परफॉर्म करना है तो सिंगल इसको यूज़ किया जाता है, डबल यूज़ नहीं किया जाता। एक्सॉर के लिए ये सिंबल है कैप वाला, फिर इन्वर्टर के लिए ये टिमडा वाला सिंबल है आपके पास, शिफ्ट राइट शिफ्ट लेफ्ट, ठीक है, ये यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, अब यहाँ पे एक कोड दिया हुआ है, ये कोड लिखा आपके सामने। सिंपल करना क्या है, इसको आपने सिमुलेटर पे रन करना है। सिमुलेटर पे रन करने से पहले इसको आप खुद ही देखें कि ये ऑपरेशन परफॉर्म होने के बाद पी जीरो पी वन की वैल्यू, लेट से ये कमांड जब रन होगी ये वाली, तो पी वन जीरो पे क्या पड़ा होगा डाटा, ठीक है। तो क्या करें आप, जीरो हैक्स थर्टी फाइव और जीरो हैक्स जीरो एफ, तो इसको बाइनरी में लिख लें, ठीक है।
लेट से जीरो हेक्स थर्टी फाइव है तो इसका बाइनरी क्या बनता है मेरे पास? अगर मैं बाइनरी में लिखूँ zero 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 one one और फाइव का क्या बनेगा? ज़ीरो वन ज़ीरो वन, ये थ्री फाइव आ गया। और दूसरा क्या है मेरे पास नंबर ज़ीरो एफ, तो ज़ीरो का क्या बना? चार ज़ीरो आ गए, एफ का क्या बनेगा? चार वंस। तो इनको क्या किया उसने? ऐड किया हुआ बिट बाय बिट, यस, या सिंपली एडिशन करते हैं। अब ऐड करें, यहाँ पे ऐड करें, ये वन हो जाएगा, ये ज़ीरो हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, ज़ीरो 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 ज़ीरो, दो बिट्स को ऐड करने वाला जो सिंपल जो एंड गेट की लॉजिक होती है उसको, तो ये पी वन पे मूव हो जाएगा, पी वन पे, ठीक है। तो हेक्सा में लिखूँ तो क्या बनता है? ज़ीरो हेक्स ज़ीरो फाइव, ठीक है, ज़ीरो हेक्स ज़ीरो फाइव आ जाएगा इसके ऊपर, इस पी ज़ीरो के ऊपर। इस तरह ये और का है, देखें उसमें क्या आएगा, एक्सॉर का ऑपरेशन है, यहाँ पे इन्वर्जन क्या तो सिंपली बिट्स इन्वर्ट हो जाएंगी, तो इसका इन्वर्ट करेंगे जीरो हेक्स ए ए बन जाएगा, ये पहले टॉगल हो जाएगा मतलब एक किस्म का। अच्छा ये थ्री टाइम शिफ्ट होगा, तो अब शिफ्टिंग का लेट से मैं इसको शिफ्ट करूँ तीन बार, ये वाला जो नंबर दिया ऊपर इसको मैं दो बार शिफ्ट करता हूँ बल्कि, तो क्या होगा, दो बार शिफ्ट करूँ और मैंने शिफ्ट किया हुआ है इसको राइट, ठीक है, इसको राइट शिफ्ट किया, ये राइट के लिए दो बार मैं ग्रेटर देन का साइन यूज़ करूँ, राइट के लिए शिफ्टिंग है। अगर दो बार शिफ्ट करूँ तो क्या होगा, पहले एक बार शिफ्ट क्या होगा कि यहाँ पे ये वन निकल जाएगा, ये वन निकलेगा और पीछे एक ज़ीरो आ जाएगा, ये एक बार शिफ्ट हो गया। दोबारा क्या होगा, ये ज़ीरो निकल जाएगा और पीछे एक और ज़ीरो आ जाएगा, तो ये दो बार शिफ्ट होगा। इस तरह आप इन नंबर्स को तीन बार या चार बार शिफ्ट करेंगे तो नया नंबर आप या देखें इसके केस में क्या बन रहा है, ये नया नंबर बन जाएगा, नया अपडेटेड एट बिट का। तो इस केस में क्या बनता है वो आप खुद कैलकुलेट कर लें। इस तरह लेफ्ट के लिए क्या होगा, लेफ्ट के लिए इधर से नंबर निकलेंगे और पीछे जीरोज आते जाएंगे, ये जहन में रहे। अच्छा, और write an 8051 C program to get bit P1.0 and send it to P2.7 after inverting it. Simply क्या करना है हमने कि P1.0 को रीड करके उसको इन्वर्ट इन्वर्ट करके P2.7 में फेंक देना है, ठीक है। लेट से अगर P1.0 ये बिट है मेरे पास और इस पर स्विच लगा हुआ है, ठीक है, स्विच है, एस डब्ल्यू लिख दिया मैंने, स्विच लगा लें ज़ीरो या फाइव वोल्ट पे जो जा सकता है, और यहाँ पे एल ई डी लगी हुई है मेरे पास, किसके साथ, पी टू डॉट सेवन के साथ। तो वो ये कह रहा है कि अगर ये स्विच ऑन है तो एल ई डी ऑफ हो, अगर स्विच ऑफ है तो एल ई डी ऑन हो, उल्ट मतलब चलाना है इसको हमने। तो सिंपल सा कोड है, सबसे पहले एस बिट से नाम दे दिए, इसको इन बिट कह दिया, इसको स्विच वाले को इन बिट कह दिया, इसको आउट बिट कह दिया हमने। तो अंदर क्या हो रहा है कि, और एक मेमोरी बिट बना ली, बिट मेम बिट, ठीक है, ये एड्रेसेबल रैम। तो पहले इसका जो डाटा होगा स्विच का वो उठा के फेंक रहा है मेमोरी बिट के ऊपर, और फिर वहाँ से इन्वर्ट करके उसको आउटपुट में फेंक। अब अब ये हम काम डायरेक्टली भी कर सकते हैं, ठीक है, कैसे कि सिंपली ये निकाल दें यहाँ से लाइन, आप simply not of in bit कर दें, ठीक है, not of in bit. तो सिंपली क्या करेगा, इन बिट को नॉट करके आउटपुट में फेंकता जाएगा। ये भी आप कर सकते हैं इसमें डायरेक्टली। उसने क्या किया, बिट एड्रेसेबल रैम के ऊपर फेंक के किसी एक एड्रेस पे जाएगा और उसको इन्वर्ट करके दोबारा दूसरे एड्रेस पे फेंक रहा है।
ये कोड एक देखते हैं, इसमें क्या कह रहा है कि एक door sensor is connected to P one dot one pin. आपका P one dot one pin जो है, यहाँ पे एक डोर सेंसर लगा हुआ है, इसको मैं डी लिखता हूँ, डोर सेंसर, ठीक है। And a buzzer is connected to P one dot seven, और पी वन डॉट सेवन के साथ आपका एक बजर लगा हुआ है, इसको मैं बी लिख देता हूँ यहाँ पे, buzzer, B for buzzer, D for door sensor, B for buzzer. Write 8051 C program to monitor the door sensor and when it opens. अच्छा, ये डोर सेंसर वो कह रहा है इसकी दो कंडीशन है, ये ओपन है या क्लोज है, या ओपन है, O yes, O for open, C for close, ठीक है, या ये ओपन है या क्लोज है। सिंपल इसको स्विच कह लें आप कि अगर आप एक डोर लें और उसके साथ एक स्विच लगा दें, जब उसको मैं स्विच कौन सा हो, पुश स्विच हो, तो जब मैं दरवाजे को बंद करूं तो वो स्विच भी पुश होके उसको वो क्लोज कर दे, और दरवाज़ा खोलूं तो वो स्विच भी ओपन हो जाए। तो सिंपल एक स्विच को डोर सेंसर बना सकते हैं हम यहाँ पे। तो एक सेंसर है, डोर सेंसर कह रहे हैं हम उसको, बटन को, या ये ओपन है या क्लोज्ड है, ठीक है। अब वो ये कह रहा है अगर ये ओपन है, ठीक है, you can sound the buzzer by sending a square wave of few hundred hertz. अच्छा, वो कह रहा है कि when it open sound the buzzer, जब भी ये दरवाज़ा खुले तो इस बजर को आपने क्या करना है, इससे बीप प्रोड्यूस करनी है। तो वो क्या कह रहा है कि कैसे इसको आप बीप प्रोड्यूस, सिंपल एक स्क्वायर वेव भेज दें इसके ऊपर, एक मतलब इस पिन को वन जीरो करते जाएं, फ्यू हंड्रेड हर्ट्स कोई भी उसकी फ्रिक्वेंसी दे के, किसी खास डिले से इसको इन्वर्ट करते जाएं। तो सिंपल सबसे पहले क्या किया हमने, P one dot one, P one cap one, इसको नाम दे दिया हमने डोर सेंसर, डी सेंसर, और इसको नाम दिया बी बजर के नाम से, ठीक है, पी वन डॉट सेवन को। अब जहाँ पे मैं डी सेंसर यूज़ करूँगा इसका मतलब क्या है, P one cap one pin होगी, और बजर का नाम यूज़ करूँगा इसका मतलब क्या है, P one dot seven pin use होगी। तो सबसे पहले डी सेंसर को हमने वन करके इनपुट पिन बना लिया है, और आगे क्या कर रहे हैं हम, क्या कह रहे हैं, उसने क्या कहा, कहा था कि जब तक when it opens, दरवाज़ा अगर खुल जाए, दरवाज़ा खुलने का मतलब क्या हुआ कि ये जो मेरा इस पिन के ऊपर वन आएगा, ठीक है, ये स्विच जो है, अगर मैं इसको स्विच के तौर पर ड्रा करूँ आसानी के लिए, आपके यहाँ पे स्विच बनाता हूँ, ये पिन है आपके पास और यहाँ पे एक स्विच लगा हुआ है, ठीक है। अगर ये ओपन है ना, बल्कि सॉरी मैं इसको दूसरा बनाता हूँ ताकि वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैं रब करके इसको दोबारा ड्रॉ कर रहा हूँ। यहाँ पे, यहाँ पे ग्राउंड कर दिया मैंने इसको, ठीक है। अब जब ये दरवाज़ा आपका ओपन होगा, ठीक है, प्लस फाइव वोल्ट, जब ये दरवाज़ा खुलेगा तो ये स्विच प्रेस्ड होगा, ये समझ लें, ठीक है। दरवाज़ा खुलने के बाद ये स्विच प्रेस्ड है तो ये फाइव वोल्ट पे, और जब दरवाज़ा आपका बंद है तो ये नॉर्मली ग्राउंडेड है, तो यहाँ पे ज़ीरो आ रहा होगा। तो ये स्विच यहाँ पे लगा हुआ है।
तो जब ये ओपन हुआ तो क्या मतलब हमने क्या किया, पहले बज़र को ज़ीरो किया और थोड़ा डिले दे दिया उसको, ठीक है। डिले के लिए क्या वही फंक्शन है जो पहले हम यूज़ कर रहे थे कि एक लूप के अंदर लूप चल रहा है, और फिर बज़र को वन कर दिया और फिर डिले दे दिया एक। तो उसने कहा था फ्यू हंड्रेड्स की एक स्क्वायर वेव भेजे, तो क्या होगा, पहले ज़ीरो होगी टू हंड्रेड मिली सेकेंड के लिए, फिर ये वन होगी टू हंड्रेड मिली सेकेंड, तो एक स्क्वायर वेव बनती जा रही है, तो ये बज़र बीप करता जा रहा है, ऑन ऑफ होता जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो एम एस डिले है ये भूलिएगा ना, यहाँ पे इसकी डेफिनेशन यहाँ लिखी, यहाँ पे आपको स्लाइड भी नहीं दी हुई, तो इसके पीछे वो जो बॉक्स में कोड लिखा हुआ था सिंपल कोड यहाँ पे वो लिखना है आपने, ठीक है। वही वाला कोड एज it is यहाँ पे यूज़ होगा उसका, जो पहले हम पिछली स्लाइड में यूज़ कर चुके हैं डिले के लिए, ठीक है। और बेशक अगर यहाँ पे आपको बज़र को आप ज़ीरो करके एक बार आउटपुट पिन बना सकते हैं, बार बार ये समझाने के लिए, इसको एक बार ज़ीरो कर लें और इसको वन किया, इनपुट बन गई। अब जब तक ये वन है, दरवाज़ा खुला तो ये आपका बज़र ज़ीरो वन होता रहेगा। अच्छा, इसमें एक चीज़ क्या यूँ नहीं करना चाहिए हमें, यहाँ पे एक बज़र जब वापस बाहर आए, एक गलती है इसके अंदर। गलती क्या है कि बज़र को यहाँ पे ज़ीरो करना चाहिए वापस आके दोबारा, ताकि ऑफ हो जाए, ठीक है। मतलब ये कंडीशन अगर ट्रू है तो ज़ीरो वन ज़ीरो वन होता जा रहा है बज़र आपके पास, और अगर आपके पास ये कंडीशन फॉल्स हो जाए तो हमने क्या करना है कि बज़र को ऑफ़ करना है दोबारा। तो बज़र को ऑफ़ करने के लिए हमें आ, क्या करना पड़ेगा कि दोबारा उस लूप से बाहर आके बज़र को दोबारा ज़ीरो करना चाहिए, वरना क्या होगा वो बज़र ऑन होके वो बज़र आखिर में बीप कर रहा होगा अगर बाहर आएगा तो यहाँ से, ठीक है। यूँ ही इस लूप से बाहर आए तो बज़र तो वन किया हमने, तो बज़र जब वन किया और उससे बाहर आया, लेट से ये इस कंडीशन इस कंडीशन से जब बाहर आएगा तो बज़र ऑन करके वो बाहर आ जाएगा, तो ऑन ही रहेगा बज़र, बाहर आके उसको दोबारा ऑफ करना चाहिए, ठीक है। तो जब ये कंडीशन ट्रू होगी बीप क्या करेगा बज़र, बाहर आके फिर ऑफ हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे एक क्वेश्चन है मेरा, यहाँ पे मैं if else भी तो यूज़ कर सकता हूँ ना, अगर if else use करूँ, if condition use करके, इफ़ ये सेंसर वन है, इफ़ ये सेंसर वन है तो ये बीप करता जाए, एल्स बाहर आएगा तो ज़ीरो हो जाएगा। If use करूँ तो इस केस में क्या वो चलेगा? और टेक्निकली अगर नीचे और भी कोड दिया हो, कुछ और लाइन्स भी कोड की लिखी हो, तो if use करूँ तो क्या वो सही चलेगा? इस क्वेश्चन का आपने आंसर ढूंढना है। अच्छा, ये मेरे ख्याल से लास्ट कोड है हमारा। Write an 8051 C program to read the P1 and P1.1 bits. हमने करना क्या है कि P1.1 और दो हमारे पास बिट्स हैं, P1.0 1, यहाँ पे स्विचेस लगे हुए हैं, ठीक है जी, दोनों पे स्विचेस लगे हुए हैं, स्विच या ज़ीरो है या वन है। तो कंडीशन चेक करेंगे, ज़ीरो ज़ीरो है तो पी ज़ीरो पे आप क्या फेंकें, ज़ीरो करेक्टर फेंकें। अगर ज़ीरो वन है तो वन फेंकें, वन ज़ीरो है तो टू फेंकें, वन वन है थ्री। जो कॉम्बिनेशन बन रहा है बिट्स का उसके रिस्पेक्टिव वही वाला करेक्टर यहाँ पे फेंकते हैं आप। ये क्वेश्चन है उसका।
अब देखें किया क्या हुआ यहाँ पे, यहाँ पे एक और नई चीज़ सामने आएगी आपके। अब हमने दो यहाँ पे स्विचेस चेक करने हैं, दो चीज़ें चेक करनी है। एक काम ये हम ये कर सकते हैं कि इफ़ एल्स कर, ऐसे यूज़ करेंगे, if P one dot zero equal to double equal to zero है एंड पी वन डॉट वन भी डबल इक्वल टू ज़ीरो है तो पी ज़ीरो पे ये चीज़ फेंक दें। Else if, else if chain बना लें एक पूरी। दूसरा काम क्या कर सकते हैं हम, अब जित अगर लेट्स ये तीन स्विचेज होते हैं, चार होते हैं, तो वो इफ़ एल्स की चेन बहुत बड़ी बन जाएगी हमारे लिए, तो कोड बड़ा बड़ा लिखना उसके लिए मसला हो जाएगा हमारा। तो हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे केस स्टेटमेंट यूज़ कर रहे हैं उसके लिए। अब केस के लिए एक, एक प्रॉब्लम क्या होगी कि जो केस लगेगा मेरा वो लगेगा एट बिट उसके ऊपर, नंबर के ऊपर। तो अब मैं उसके लिए क्या करूँगा कि मैं कुछ, मुझे कोई ऐसी लॉजिक बनानी है कि पी वन के अंदर से सिर्फ इन दो बिट्स को मैं रीड कर सकूँ, इन दो बिट्स को मैं रीड कर सकूँ। लेट से यहाँ पे अगर मैं पी वन को यहाँ पे बनाता हूँ, यहाँ पे अगर मैं पी वन मेरे पास है कि P one dot zero, P one dot one, P one dot two, three four five six seven तक जाता है ये, ठीक है जी। दरमियान में यहाँ पे डॉट्स डले हुए हैं, ये हमारा आठ बिट का रजिस्टर है। अच्छा, मैं इसको किस चीज़ से एंड करूँ, ठीक है, कि मेरे पास जो मैग्नीट्यूड आए आठ में सिर्फ इन दो किया है, तो क्या करूँगा, बाकी सब बिट्स को मैं ज़ीरो कर दूँ, ठीक है, और आखिरी दो को वन कर दूँ, इनके साथ एंड कर दूँ, तो मेरा रिजल्टेंट आएगा वो क्या होगा, ये सारे इनकी ज़ीरो आ जाएगा मेरे पास, चार पाँच छः, छः ज़ीरो आ जाएंगे मेरे पास यहाँ पे, छः ज़ीरो होना चाहिए, ठीक है, और ये दो बिट्स बच जाएंगे, दो इनकी। अब ये जो पी वन डॉट वन जो होगा वही यहाँ पे नीचे आएगा, जो हमारा एंड का उसकी प्रॉपर्टी होती है, यहाँ वो यूज़ हो रही है, और यहाँ पे पी वन डॉट वन आ जाएगा, ठीक है। तो अगर मैं इस पोर्ट को, इस पूरी पोर्ट को पी वन को एंड कर दूं जीरो हेक्स, क्या बनता है नंबर जीरो थ्री, तो मेरे पास जो रिजल्टेंट आएगा एक नया आठ बिट का आएगा, वो उसमें सिर्फ इन दो की मैग्नीट्यूड पड़ी होगी। तो यहाँ पे उसने यही किया हुआ है, अगर आप चेक करें z is equal to P one, फिर क्या किया, पी वन को पहले z पे फेंक दिया, फिर z is equal to z and zero hex zero three है, ठीक है, ये जीरो हेक्स जीरो थ्री, ये जीरो थ्री पूरा, ठीक है। तो उसे जब ऐड करेंगे तो z में अब किसकी मैग्नीट्यूड पड़ी हुई है, पी वन डॉट जीरो की और पी वन डॉट वन की, सिर्फ इन दो की, इन बिट्स की मैग्नीट्यूड पड़ी हुई है, बाकी किसी की मैग्नीट्यूड नहीं है। तो ये अब क्या नंबर क्या हो सकते हैं अगर ये दो ही हैं, zero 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 one one zero one one, जो नंबर है वही आपके पास जेड में उसका मैग्नीट्यूड पड़ा होगा। तो आगे सिंपल उसने केस लगाया हुआ है, स्विच जेड करके, ठीक है, केस अगर जीरो है इसका मतलब क्या है, ये दोनों बिट्स आपकी जीरो हैं, तो पी जीरो पे आप जीरो फेंक दें और ब्रेक कर लें, केस वन पे वन फेंके, केस टू पे टू फेंके, केस थ्री, ये तो सिंपल आ गए।
अब इसमें एक मेरा क्वेश्चन है आपसे, ये तो आप मसला नहीं समझ लेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि लेट से ये पी वन डॉट ज़ीरो है और ये पी वन डॉट टू है, ठीक है। तो अब आप चेंजेस क्या होंगी इस कोड में, ये मेरी तरफ से एक टास्क है, आपने खुद करना है, ठीक है। ये पी वन डॉट ज़ीरो है और ये मैंने पी वन डॉट टू कर दिया, इसको छोड़ दिया मैंने, पी वन डॉट टू पे ले गया। अब केस स्टेटमेंट यूज़ करनी है तो आप कैसे कैसे क्या चीज़ें अमेंड होंगी इस कोड के अंदर, ये आपने खुद ट्राई करना है जी यहाँ पे। उसके अलावा ये तीन कोड्स हैं, ये बुक में दिए हुए हैं आपके पास, बुक मजीदी की जो बुक है उसके अंदर, तो इनको आपने अंडरस्टैंड करना है कि इसकी लॉजिक कैसे बनेगी, ये चीज़ें हैं क्या, ये थोड़ा सा आपके माइंड को ब्रश करेंगी कैसे इनकी लॉजिक्स बनाई जाती है। कोशिश करें इसको कोड करके आप सिमुलेट करके प्रोटीयस पे चेक कर लें खुद ही। अभी आपकी लैब्स स्टार्ट हो, हो चुकी होंगी तो प्रोटीयस में कैसे उसको सिमुलेट करना ये आपको समझ आ जाएगा। तो बेहतर है इन चीज़ों का आप खुद समझ लें उसमें प्रोटीयस के अंदर। इंशाल्लाह नेक्स्ट अब हम टाइमर्स स्टार्ट करेंगे। यहाँ तक हमारा आईओ पोर्ट्स जो बेसिक्स हैं वो ख़त्म हो गई हैं।